क्लास टेंथ के एक्सेसाइज 2.1 का कोशन नमबर 1 है हमारे सामने जिसमें के रहा है तक ग्राफ ओफ y equals to px are given in the following figure for some polynomials px find the number of zeros of px in each case हमें polynomials जो है वो ग्राफ पर represent किये गए है px के लिए मतलब कि वहाँ पर variable जो है वो x है ठीक है हमें पता लगाना है zeros सभी cases में कितने zeros होंगे हमारे polynomials के तो simple सा concept है अगर polynomial जो रिपर्जेंट किया गया है ग्राफ पर वो line x-axis को जितनी बार काटेगी उतने ही zeros होंगे ठीक है तो यहाँ पर देखते हैं first में यह line है और यह x-axis है यह आपस में कई भी touch नहीं हो रहे हैं तो इसमें क्या होंगे no zeros इसका answer हो जाएगा कोई भी zeros में नहीं है second है second में यह हमारी polynomial वाली line है और यह x-axis को इस point पे काट रही है एक ही point पे काट रही है तो one zero ठीक है अगर तीन point पे काटती है तो three zeros अगर दो point पे cut कर रही है तो two zeros अगर चार point पे cut कर रही है तो four zeros अगर तीन पॉइंट पे cut कर रही है तो three zeros यहाँ पर यह touch कर रही है इसका मतलब भी क्या होगा यह एक zero होगा इसका ठीक है एक zero यह एक zero यह और एक zero यह तो three zeros तो simple सा concept है अगर x-axis को जहाँ पर भी cut करें या touch करें उसको हम count करेंगे एक zero ठीक है झाल यह झाल यह झाल यह झाल